कमोडिटी मार्केट से जुड़ी हर खबर सिर्फ NewsMarkets24 पर, खबर काम की।
नमस्कार दोस्तों, welcome back to our channel NewsMarkets24। बात करेंगे खाद्य तेल बाजार के बारे में, जानेंगे खाद्य तेल बाजार में किस तरह से कारोबार देखा जा रहा है, सरसों सीड में किस तरह का उतार चढ़ाव और ट्रेंड सरसों सीड के बाजार में आज चल रहा है, विस्तार से इस बारे में बात करेंगे। मगर उससे पहले चैनल पर अगर आप नए हैं तो आप चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए और अगर आज का वीडियो आपके लिए यूजफुल होता है तो आप वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूलिए। तो सरसों सीड को लेकर खबरें आ रही हैं कि तेल कंपनियों की मांग सुधरने की वजह से घरेलू बाजार में सोमवार को सरसों के भाव में अच्छा सुधार देखा गया और 50 रुपए की तेजी आने के बाद जयपुर में सरसों सीड के दाम 6800 के पार बाजारों में पहुंच गए हैं और दैनिक आवक लगभग 2.5 लाख बोरी के स्तर पर देखी जा रही है। और व्यापारी मान रहे हैं कि चीन द्वारा कोरोना के नियमों में छूट देने की घोषणा की वजह से वैश्विक स्तर पर खाद्य तेलों में अच्छा खासा उछाल देखा गया है और इस धारणा से घरेलू तेल कंपनियां कारोबारी सरसों की खरीद को भी बढ़ा रहे हैं, जिसकी वजह से बाजार में तेजी देखने को मिली है। और इसके अलावा चीन की घोषणा से ही मलेशिया पाम ऑयल KLC में दिन भर अच्छी तेजी बनी रही और शिकागो बोर्ड ऑफ ट्रेड में भी बाजार तेजी की तरफ देखा गया। और सबसे पहले यहाँ की कीमतों के बारे में बात करते हैं तो बहुत
मार्केट के उतार चढ़ाव की जानकारी और मार्केट का ट्रेंड जानने के लिए जुड़ें सुबह 9:30 बजे लाइव NewsMarkets24 पर अजय सिंह के साथ। डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक पर क्लिक करके अभी ज्वाइन करें।
कीमतों के बारे में बात करते हैं तो बहुत ज्यादा लंबी चौड़ी तेजी नहीं आई है, लेकिन हल्का सा सुधार बाजारों में देखा गया है, जिसको देखते हुए जयपुर का रेट 6825 से 50 रुपए की बढ़त दर्ज करी गई है। दिल्ली का रेट 6600 चल रहा है। भरतपुर में 6350 रुपए पर कारोबार बाजारों में देखा जा रहा है। ग्वालियर का रेट 6250 देखा जा रहा है। गंगानगर में 6450 रुपए पर आप सरसों सीड में कारोबार देखकर चल सकते हैं। इसके अलावा खबरें ये भी हैं कि सरसों में बड़ी तेजी आने के आसार कम है। इस साल सरसों की तेजी का बिजाई पिछले क्षेत्र के तुलना में करीब 9% बढ़ा है और साथ ही 3-4 दिनों से जो सर्दियां बढ़ रही हैं उसकी वजह से तेल की मांग में अच्छा खासा सुधार देखा गया है और आने वाले समय में और भी सुधार बनने की संभावनाएं हैं, जिसकी वजह से जानकारी मान रहे हैं कि तेल की मांग बनी रहेगी तो सरसों के निचले भाव में मजबूती बनी रह सकती है। और साथ ही मानना यह भी है कि जब तक सरसों तेल कच्ची घानी का दाम 1400 के स्तर को पार नहीं कर जाता और जयपुर में 7000 का लेवल सरसों सीड में पार नहीं हो जाता, तब तक आपको बहुत ज्यादा लंबी चौड़ी तेजी देखने को नहीं मिलेगी। अगर 7000 के पार सरसों सीड जाती है तो ही बाजारों में तेजी टिकने की संभावनाएं नजर आ रही हैं। तो आज की खबरों में सिर्फ इतना ही। अगर आज की खबरें आपके लिए यूजफुल हो तो लाइक जरूर कीजिए, अपना फीडबैक कमेंट सेक्शन में हमें जरूर दीजिए। मिलते हैं आपसे अगली खबरों के साथ, तब तक के लिए stay healthy, stay safe. Thanks for watching. Bureau report, NewsMarkets24.